आज हम लोग व्यंग्य विधा पर चर्चा करेंगे। APNI APNI BIMARI. हिंदी के सुप्रसिद्ध लेखक और व्यंग्यकार श्री हरिशंकर परसाई ने व्यंग को विधा के रूप में साहित्य जगत के समक्ष रखा और उन्होंने व्यंग को विधा का दर्जा दिलाया। श्री हरिशंकर परसाई का जन्म 22 अगस्त 1924 को जामनी गांव होशंगाबाद मध्य प्रदेश में हुआ था। श्री परसाई जी की शिक्षा दीक्षा सेमस्तार ग्लोबल स्कूल इलाहाबाद में हुई। आरटीएम नागपुर विश्वविद्यालय से हिंदी में स्नातकोत्तर की उपाधि प्राप्त की और इसके बाद पारिवारिक स्थिति ठीक न होने के कारण 18 वर्ष की उम्र में वन विभाग में नौकरी करने लगे। खंडवा में छः महीने अध्यापन कार्य किया। सन 1941 से 1943 तक अर्थात दो वर्ष जबलपुर में स्पेस ट्रेनिंग कॉलेज में शिक्षण की उपाधि प्राप्त की। 1942 में वहीं मॉडल हाई स्कूल में अध्यापन कार्य करने लगे। सन उन्नीस सौ बावन में उन्होंने सरकारी नौकरी से त्याग पत्र दे दिया। सन उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ सत्तावन तक प्राइवेट स्कूल में नौकरी की। फिर नौकरी छोड़कर स्वतंत्र लेखन प्रारंभ कर दिया और इसके बाद उन्होंने व्यंग्य विधा पर ऐसी कलम चलाई कि वे व्यंग्य विधा के शिखर पुरुष कहे जाने लगे। 10 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को जबलपुर में ही वे चिर निद्रा में लीन हो गए। व्यंग जगत का सूरज अस्त हो गया। परसाई जी मुख्य रूप से व्यंग लेखन के लिए विख्यात हैं। उन्होंने कहानी, उपन्यास, निबंध तथा पत्रिका का संपादन, इस तरह से विभिन्न विधाओं में कीर्तिमान स्थापित किया। उनके सुप्रसिद्ध जो कहानी संकलन है उनमें हंसते हैं रोते हैं, जैसे उनके दिन फिरे, भोला राम का जीव बहुत ही प्रसिद्ध कथा संकलन है। उपन्यास में रानी नागफनी की कहानी, तट की खोज, ज्वाला और जल, और उन्होंने निबंध विधा को बहुत ही मजबूती प्रदान की। निबंध संकलनों में तब की बात और थी, भूत के पांव पीछे, बेईमान की परत, APNI APNI BIMARI, प्रेमचंद के फटे जूते, सदाचार की ताबीज, ये बहुत ही प्रसिद्ध निबंध संकलन माने गए हैं। वैष्णव की फिसलन, विकलांग श्रद्धा का दौर आदि अनेक निबंध संकलन परसाई जी के देखे गए हैं और बहुत ही उच्च कोटि के व्यंग निबंधों का सृजन किया है। आपने वसुधा नामक पत्रिका का संपादन भी किया, जो साहित्य जगत में बहुत ही सम्मान के साथ आज भी पढ़ी जाती है। भले आज परसाई जी न हो, लेकिन वसुधा का संपादन आज भी अनवरत रूप से चल रहा है। परसाई जी को उनके जीवन काल में अनेक अलंकरण मिले, अनेक अलंकरणों से अलंकृत रहे परसाई जी। साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी वे अलंकृत किए गए। परसाई जी मुख्यतः व्यंगकार हैं। उनके निबंध के विषय चाहे सामाजिक हों या राजनैतिक, सभी में व्यंग जो है वो समाहत रहता है। अब उनके व्यंग जो हैं, चाहे निबंध में हो, कहानी में हो, उपन्यास में हो, लेकिन उसके पीछे जो प्रतिपाद्य है, जो उद्देश्य है, वह है सुधार की भावना। व्यंग के पीछे सुधार की भावना छिपी रहती है। परसाई जी ने व्यक्ति, समाज व शासन प्रशासन की कमजोरियों पर करारा व्यंग किया है। परसाई जी की भाषा सहज, सरल, परंतु धारदार है। उनके प्रत्येक शब्द में व्यंग के तेवर दृष्टिगोचर होते हैं।
भाषा में तत्सम शब्दों का बाहुल्य नहीं है कि संस्कृत गर्भित भाषा का प्रयोग किया हो। बहुत सहज, सरल, बोधगम्य हिंदी भाषा का उन्होंने प्रयोग किया है और इसके अतिरिक्त अंग्रेजी, उर्दू और फारसी के शब्दों का प्रयोग परसाई जी ने धड़ल्ले से किया है। परसाई जी की शैली जो है वो व्यंग्यात्मक है। इसके साथ ही विवेचनात्मक शैली का भी प्रयोग उन्होंने कहीं-कहीं पर किया है। परसाई जी हिंदी के सशक्त व्यंग्यकार माने जाते हैं। आधुनिक व्यंग्यकारों में इनका स्थान सर्वोपरि है। APNI APNI BIMARI ये परसाई जी की व्यंग रचना है जिस पर हम लोग चर्चा करेंगे। इसके पहले हम समझ लें कि यह व्यंग्य है क्या। इस व्यंग रचना को पढ़ने के पूर्व व्यंग के संबंध में संक्षेप में जान लेना परमावश्यक है। व्यंग सामान्य तौर पर हास्य, हास, व्यंग, सटायर और तंज, इस तरह के शब्दों का प्रयोग किया जाता है। व्यंग को परिभाषित करते हुए हरिशंकर परसाई जी ने स्वयं कहा है कि व्यंग जीवन से साक्षात्कार करता है, जीवन की आलोचना करता है, विसंगतियों, मिथ्याचारों और पाखंड का पर्दाफाश करता है। वास्तव में व्यंग ऐसा गंभीर प्रहार है जो मनुष्य की अंतश्चेतना को दोष मुक्त कर उसे विशेष व्यवस्था के तहत सकारात्मकता की ओर उन्मुख करता है। व्यंग का जो सही उद्देश्य है वो दोषों को सुधार के द्वारा संशोधित करना, दोषों को दूर करना। आदर्श व्यंग्य, मर्यादित व्यंग्य गुदगुदाता है, मीठी चुटकी लेता है, मन मस्तिष्क पर संयमित चोट करता है, झकझोरता है, व्यंग कटाक्ष करता है। जब आदमी व्यंग सुनता है या पढ़ता है तो तिलमिला जाता है, गुदगुदाता तो है, लेकिन जो चुटकी लेता है और चोट करता है, कटाक्ष करता है, वही व्यंग की सबसे बड़ी विशेषता है। व्यंग पूरी तरह से सकारात्मक रचना है। हिंदी व्यंग ने स्वतंत्रता के बाद अपना सही स्वरूप धारण कर आगे चल करके एक विधा का रूप ले चुका है। इसकी अलग पहचान बनाने में हरिशंकर परसाई जी के अतिरिक्त श्रीलाल शुक्ल, शरद जोशी, रविन्द्रनाथ त्यागी, मनोहर श्याम जोशी, डॉक्टर स्नेहलता पाठक, के पी सक्सेना, हरीश नवल, प्रेम जन्मेजय, हरि जोशी, लतीफ़ घोंघी, विनोद शंकर शुक्ल और डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी, गिरीश पंकज, त्रिभुवन पांडे, प्रभाकर चौबे और डॉक्टर महेंद्र कुमार ठाकुर का नाम बहुत सम्मान के साथ लिया जाता है। अब आइए पढ़ते हैं, देखते हैं श्री हरिशंकर परसाई जी का सुप्रसिद्ध निबंध APNI APNI BIMARI. इस व्यंग्य में परसाई जी ने समाज में लोगों के अलग-अलग प्रकार के व्यवहार को उजागर किया है। समाज में विभिन्न प्रकार के लोग रहते हैं, लोगों का व्यवहार अलग-अलग है, उसी को उजागर किया है हरिशंकर परसाई ने। समाज में ऐसे लोग भी हैं जो वास्तविक दुखों से दुखी हैं, लेकिन ऐसे लोग भी हैं जो संपन्नता से उपजे दुखों या यह कहें कि और अधिक की लालसा से दुखी हैं। उनकी जो कामना है, लालसा है, लोभ है, वे लोभ का संवरण नहीं कर पाते और जो इच्छा है उनकी बढ़ती जाती है, बलवती होती जाती है और चाहते हैं कि दूसरे अपने वास्तविक दुखों को भूलकर उनके छद्म दुखों में दुखी हों। लेखक श्री हरिशंकर परसाई जी ने व्यंग का शुभारंभ APNI APNI BIMARI व्यंग का जो शुभारंभ है, चंदा मांगने वाले और देने वाले दोनों के मनोवैज्ञानिक, अ, स्वरूप का चित्रण किया है, व्यवहार का चित्रण किया है। चंदा मांगने वाले और देने वाले एक दूसरे के मनोभावों को अच्छी तरह पहचानते हैं। जो चंदा मांगने जाता है उसके मने मनोभाव को देने वाला बखूबी पहचान लेता है और जो देने वाला है उसके भी मनोभाव को चंदा मांगने वाला पहचानता है, समझता है। देने वाले ने टैक्स का हवाला देते हुए कहा कि आपको चंदे की पड़ी है, हम तो टैक्स के मारे मर रहे हैं। चंदा मांगने वाले ने सोचा ये टैक्स की बीमारी कैसी होती है, मर रहा है उस बीमारी से, टैक्स की बीमारी से। आखिर ये टैक्स की बीमारी है क्या?
बीमारियाँ बहुत देखी हैं, अरे निमोनिया है, कालरा है, कैंसर है, जिनसे लोग मरते हैं, मगर ये टैक्स की बीमारी कैसी है जिससे ये मर रहे हैं। देखने में तो स्वस्थ और प्रसन्न चित्त दिखाई देते हैं। यह लेखक का सबसे बड़ा व्यंग्य है। आगे लेखक टैक्स पीड़ित लोगों के संबंध में बताते हुए कहता है, टैक्स की बीमारी से ग्रस्त लोगों का उपचार चिकित्सा विज्ञान में नहीं है। टैक्स से मरते आदमी की गुहार यदि डॉक्टर से लगाई जाए कि उसके प्राण बचा लो, तो डॉक्टर यही कहेगा, हाथ जोड़कर खड़ा हो जाएगा और कहेगा ये बीमारी लाइलाज है, इसकी कोई दवा नहीं है हमारे पास। वास्तव में टैक्स के बीमारी की चिकित्सा पद्धति जो है वो अलग है। इस देश में भूखमरी से ज़्यादा लोग मरते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो टैक्स की बीमारी से मरते हैं। दोनों तरह के लोग हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो भूख से बिलबिला रहे हैं, दुखी हैं, भूखे हैं, और दूसरी तरफ वे लोग हैं जो टैक्स के भार से मर रहे हैं, उन्हें टैक्स की बीमारी लग गई है। वास्तव में यहाँ लेखक ने बहुत बड़ा व्यंग्य किया है। वैभव संपन्नता के बावजूद जो टैक्स अदा करने की नीयत नहीं रखते, उन पर सटीक व्यंग्य किया है। पैसा है, रुपया है, वैभव है, धनी मानी है, लेकिन टैक्स के नाम पर वो बीमार हो जाते हैं। इसी को प्रतिपाद्य बना करके हरिशंकर परसाई जी ने APNI APNI BIMARI इस निबंध को लिखा है। टैक्स के बीमारी की सबसे बड़ी विशेषता है कि जिसे वह लग जाए वह यही कहता है, हाय हम टैक्स से मरे, हम टैक्स से मर रहे हैं। और जिसे न लगी वह कहता है, हाय हमें तो टैक्स की बीमारी ही नहीं लगती। कितने लोग हैं जिनकी महत्वाकांक्षा होती है कि टैक्स की बीमारी से मरें, पर परंतु बेचारे मर जाते हैं निमोनिया से, कालरा से। लेखक कहता है, हमें उन पर दया आ गई। हमने कहा, भाई प्रॉपर्टी समेत यह बीमारी हमें दे दीजिए। आपके पास जो प्रॉपर्टी है जिस पर टैक्स लग रहा है, तो आप हमें प्रॉपर्टी भी दे दो और टैक्स भी दे दो, पर वे नहीं देते। यह बीमारी ही ऐसी है जिसे लग जाए उसे ही प्यारी हो जाती है।
श्री परसाई जी व्यंग्य को गति देते हुए कहते हैं कि मुझे उनसे ईर्ष्या हुई। क्यों? मैं उन्हीं की तरह बीमार होना चाहता हूँ। कितना अच्छा होता अगर शोक समाचार में छपता कि बड़ी प्रसन्नता की बात है कि हिंदी के व्यंग्य लेखक हरिशंकर परसाई टैक्स की बीमारी से मर गए। बहुत बड़ा व्यंग है। आज तक कोई भी साहित्यकार, निराला को देख लीजिए, तुलसी को देख लीजिए, कबीर को देखिए, सूर को देखिए, ये सब बहुत ही गरीब हुए हैं। तो वही एक व्यंग लिखा उनने, व्यंग किया कि परसाई जी ने कि हिंदी का जो व्यंग लेखक है वो टैक्स की बीमारी से मर गया। वे हिंदी के प्रथम लेखक हैं जो इस बीमारी से मरे। मतलब आज तक कोई भी रचनाकार टैक्स की बीमारी से नहीं मरा। वास्तव में लेखक गरीब होते रहे हैं। सबकी अपनी अपनी बीमारी है, सबके दुख अलग अलग हैं। किसी के पास प्रॉपर्टी नहीं है, बहुत चाहते हुए कि वह टैक्स की बीमारी से मरे, लेकिन कहाँ संभव हो पाता है, क्योंकि गरीब लोगों को टैक्स लगता नहीं है। अब हम पचास रुपए का चंदा न पाने पर मरे जा रहे हैं। हम गए थे चंदा लेने, तो देने वाले ने बता दिया कि मुझे टैक्स की बीमारी है, मतलब टैक्स से हम मर रहे हैं। तो हमारा जो दुख है पचास रुपए का चंदा न मिल पाना। वास्तव में आगे परसाई जी ने और बहुत तीखा व्यंग्य किया है इस पाठ में। बेईमानी भी एक बीमारी है, इस पर व्यंग्य करते हुए लेखक कहता है कि अपनी बेईमानी प्राणघातक नहीं होती। बेईमानी भी एक बीमारी है। इस पर परसाई जी व्यंग करते हुए कहते हैं कि अपनी बेईमानी प्राणघातक नहीं होती, बल्कि संयम से सधी हुई स्वास्थ्यवर्धक होती है। एक व्यक्ति के माध्यम से परसाई जी व्यंग को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं कि वह आदर्श प्रेमी था। गांधी जी के नाम से चलने वाले प्रतिष्ठान में काम करता था। वो गांधी जी से बहुत प्रेम करता था। वह बेईमानी से बहुत पीड़ित था। उसने बताया कि जिस प्रतिष्ठान में समर्पित भाव से गया और काम कर रहा है, वहाँ बेईमानी से वो दुखी है। परसाई जी ने व्यंग्य को गति देते हुए कहा कि तुम वहाँ आदर्श लेकर गए ही क्यों? गांधी जी दुकान खोलने का आदेश देकर गए थे क्या मरते मरते? क्या मृत्यु के समय उन्होंने आदेश दिया था क्या कि तुम मेरे नाम से प्रतिष्ठान खोल लो?
वास्तव में वह भी गांधी जी के नाम के कारण बेईमानी नहीं कर पाता था और दूसरों की बेईमानी से बीमार था। अरे गांधी जी और विनोबा जी ने उसकी ज़िंदगी बर्बाद कर दी। अगर वो आदर्श न देते, नैतिकता न देते, तो वो गांधी जी के नाम से आदर्शवादी बनता ही क्यों? बहुत करारा व्यंग्य है यहाँ पर। एक सज्जन पैसे की तंगी से दुखी हैं, छह कमरे बनवा चुके हैं, आठ कमरे बनवाने की उनकी योजना थी, अब दो नहीं बनवा पाए। उनके दुख का मेरे ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, उसका एक कारण है। वे आठ कमरों की सोच रहे हैं और मैं एक कमरे में जो बिजली का बिल आता है चालीस रुपए, उसे नहीं अदा कर पा रहा हूँ। एक बंधु पुस्तक विक्रेता है, आजकल आपको बहुत सारे पुस्तक विक्रेता मिल जाएंगे जगह जगह। पिछले साल पचास हजार की किताबें पुस्तकालयों में बेची थी, इस साल चालीस हजार की बिकी। कहते हैं बड़ी मुश्किल है, सिर्फ चालीस हजार किताबें ही इस साल बिकी, ऐसे में कैसे चलेगा? वे चाहते हैं मैं दुखी हो जाऊं, पर मैं नहीं होता। भाई आपकी पीड़ा है, आप अपने पास रखो। इनके पास मैंने अपनी सौ किताबें रख दी, वे बिक गईं, मगर जब मैं पैसे मांगता हूं तो वे ऐसा हंसने लगते हैं जैसे हास्य रस पैदा कर रहा हूं। बड़ी मुसीबत है व्यंग्यकार की, वह अपने पैसे मांगे तो व्यंग विनोद में शामिल कर लिया जाता है। मैं उनके दुख से दुखी नहीं होता, क्योंकि आजकल लोग पुस्तक ले जाते हैं लेखक से लेकर और कीमत तो अदा करते ही नहीं है। और एक नई बीमारी आ गई है, किताब मिल जाए तो अपने लाइब्रेरी में, अपनी अलमारी में केवल उसको सजा कर रखते हैं। फिर परसाई जी कहते हैं कि मेरे मन में बिजली कटने का खटका लगा हुआ है। तीसरे बंधु की रोटरी मशीन आ गई, अब मोनो मशीन आने में कठिनाई आ गई है, दुखी हैं। मैं फिर भी दुखी नहीं होता। अंततः मुझे लगता है कि अपने बिजली बिल को भूलकर मुझे न सबके दुख में दुखी हो जाना चाहिए। मैं दुखी हो जाता हूँ, कहता हूँ क्या ट्रेजेडी है मनुष्य जीवन की कि मकान कुल छः कमरों का रह जाता है और कैसी निर्दय दुनिया है, सिर्फ चालीस हजार की किताबें खरीदता है। कैसा बुरा वक्त आ गया है कि मोनो मशीन ही नहीं आ, आ पा रही है। यहाँ पर व्यंग देखिए उनका।
वे तीनों प्रसन्न हैं कि उनको, उनके दुखों से आखिर दुखी हो ही गया। एक तरह से संघर्ष में तरह तरह के दुख हैं। एक जीवित रहने का संघर्ष है, एक संपन्नता का संघर्ष है, एक संघर्ष है जीवित रहने का। हम जीवित रह सकें, हमें रोटी मिल सके, कपड़ा मिल सके, हम जीवन यापन कर सकें। और एक तरफ संघर्ष है संपन्न रहने का, सम-, वैभवशाली बने रहने का, एक न्यूनतम जीवन स्तर न कर पाने का दुख है जो गरीब है। एक जीवित रहने का संघर्ष कर रहा है, एक पर्याप्त संपन्नता न होने का दुख है। ऐसे में कोई अपने टुच्चे दुखों को लेकर कैसे बैठे। मेरे मन में वही लालसा उठती है कि सज्जन प्रॉपर्टी समेत अपनी टैक्सों की बीमारी मुझे दे दें और मैं उससे मर जाऊं, मगर वे मुझे यह चांस ही नहीं देते। न वे प्रॉपर्टी छोड़ेंगे न बीमारी। मुझे अंततः किसी ओछी बीमारी से ही मरना होगा। वास्तव में आपने इस पाठ में देखा, इस परसाई जी के व्यंग में देखा APNI APNI BIMARI। वास्तव में सबके दुख अलग-अलग हैं, सबकी बीमारी अलग-अलग है। कोई व्यक्ति आर्थिक विपन्नता से दुखी है, कोई टैक्स के भार से दुखी है, टैक्स अदा करने के कारण, किसी के पास धन की कमी है, कोई व्यापार की हानि से दुखी है, कोई बिजली बिल से तो कोई महंगाई से। सबके दुख अलग-अलग हैं। कोई बेईमानी न कर पाने से दुखी है, किसी को रोजी रोटी न पाने की बीमारी है। मतलब दुनिया का हर प्राणी एक न एक दुख को लेकर के बैठा हुआ है। लेखक का प्रतिपाद्य है, उद्देश्य है कि आवश्यकता से अधिक पाने की लालसा रखना ही दुख का कारण है। दुख का सबसे बड़ा कारण है लोभ। लेखक ने टैक्स की चोरी करने वालों पर जोरदार व्यंग्य किया है। समर्थ होते हुए भी टैक्स की चोरी करते हैं। सिद्धांत, जीवन मूल्य और आदर्श आजकल लोगों को दुख देने का कारण बन गए हैं। ईमानदार व्यक्ति का आज के समय में जीना मुश्किल है।